Hello friends, welcome to saleem ki gali. और आज दोस्तों ये वीडियो भी एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और उनका कमेंट ये था कि जो santro की बैक नंबर प्लेट की लाइट होती है वो वर्क नहीं कर रही है, तो उसको कैसे ठीक करें। तो दोस्तों आज ये वीडियो इसी टॉपिक पर है। और दोस्तों मेरे पास और भी बहुत से कमेंट आए हुए हैं, लेकिन मैं इस वीडियो में सभी मेंशन नहीं कर सकता, उनके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। और दोस्तों आप लोग भी अपना कमेंट छोड़ सकते हैं, मैं सबके कमेंट देखता हूं और जो भी चीज आप मुझसे बोलोगे कमेंट करके मैं उस पर एक एक करके वीडियो बनाता रहूंगा। तो जल्दी से आप भी अपना कमेंट कर सकते हैं, हो सकता है नेक्स्ट वीडियो आपके ही कमेंट के ऊपर आ जाए।
तो सबसे पहले मैं लाइट ऑन करके दिखा देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एक ही बल्ब काम कर रहा है, जबकि नंबर प्लेट के ऊपर दो बल्ब लगे होते हैं। एक बल्ब तो यही है और एक बल्ब होता है दूसरी साइड, जो कि अभी वर्क नहीं कर रहा है। तो मैं इसको खोलकर यही बताऊंगा आपको कि ये क्यों नहीं काम कर रहा है और इसको आपको ठीक करके भी दिखाऊंगा, इसमें जो भी कमी होगी। तो उसके लिए हमें सबसे पहले अपने गाड़ी के बूट को खोलना होगा, फिर उसके बाद डोर पैनल को खोलेंगे। डोर पैनल को खोलने के लिए इसमें पांच स्क्रू दिए हुए हैं, देख सकते हो आप, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर और कुछ इसी तरीके से पूरे पैनल में पांच स्क्रू दिए हुए हैं। और यहाँ ऊपर की साइड दो लॉक स्क्रू दिए हुए हैं, जिनका तरीका हर किसी को नहीं पता होता है, तो मैं इनको खोलने का तरीका भी आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हम अपने पैनल के पांचों स्क्रू को खोल लेते हैं, उसके बाद हम अपने लॉक स्क्रू को खोल के दिखाएंगे। तो दोस्तों स्क्रू लॉक को खोलने से पहले पैनल के अंदर तीन लॉक्स होते हैं, तो पहले हमें उनको हटाना होगा। पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि कहां पर होते हैं वो। अगर आप देख पा रहे हो तो वाइट कलर की जो फॉर्म लगी है, एक लॉक तो ये है और एक दूसरी साइड ये रहा बीच में, उस पर भी वाइट कलर की फॉर्म लगी हुई है। और एक तीसरा लॉक ये रहा, इस पर भी वाइट कलर की फॉर्म लगी हुई है। तो ये तीनों लॉक हमें ऐसे खींच कर नीचे की साइड खींचना है, तो ये लॉक अपनी जगह से हट जाएंगे। तो ऐसे ही बारी बारी से एक एक करके हटा देना है। तो तीनों लॉक्स ये हमारे हट चुके हैं। तीनों लॉक खोलने के बाद मैं आपको अंदर से वो भी दिखा देता हूँ, जो हमारे लॉक स्क्रू है वो अंदर की साइड से कुछ ये यहाँ पर लगे हैं। तो ये एक कील टाइप की है प्लास्टिक की, इसको हमें बाहर की साइड से खोलना होगा। और इसे खोलने के लिए हमें जो है कोई स्पेशल टूल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हमारे स्क्रू ड्राइवर से ही काम चल जाएगा। तो बस खोलने का तरीका थोड़ा अलग होता है। अब मैं आपको इसको खोल के भी दिखा देता हूँ जल्दी से। सिंपली स्क्रू ड्राइवर को लॉक के सेंटर में रखना है। सेंटर में रखने के बाद उसको एक प्लास की मदद से जो है हल्के हल्के से चोट मारनी है, मतलब दबाव डालना है उसके ऊपर, तो वो जो प्लास्टिक की कील है वो अंदर चली जाएगी। तो उसको पूरा अंदर डाल देना है कील को, ताकि वो इस लॉक में रुके ना और बाहर निकल जाए। ऐसे ही हमें अपने दूसरे साइड के स्क्रू लॉक स्क्रू पे करना है। तो इसको सेंटर में रख के और इसको ज़ोर से दबाव डालना है। ये बिना प्लास के भी हमारा काम बन गया है, ठीक है दोस्तों। फिर उसके बाद इस लॉक को एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से बाहर निकालना है। सिंपली इसको अंदर डाल के और ऐसे ऊपर की साइड उठाना है, तो ये आराम से हमारा बाहर निकल जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये बाहर निकल गया है। ऐसे ही हमें दूसरे साइड का लॉक बाहर निकालना है और पैनल हमारा खुल जाएगा। दोस्तों डोर पैनल खोलने के बाद हमारे जो दोनों बल्ब है वो ये सामने लगे हुए हैं। तो इधर वाला बल्ब तो हमारा बिल्कुल ठीक है, तो हम इसको छेड़ेंगे नहीं। तो हमारा ये वाला बल्ब ख़राब है, तो हमें ये वाले होल्डर को निकालना होगा। तो मैं सिंपली इसको क्या करना है, निकालने के लिए इसको एंटी क्लॉकवाइज हल्का सा घुमाना है।
और ये इजीली बाहर निकल आएगा। ठीक है दोस्तों, और जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ इस बल्ब की जितनी भी वायरिंग है और वायरिंग के अंदर ये जो कपलर लगा हुआ है ये भी बिल्कुल ठीक है और वायरिंग भी इसकी बिल्कुल अच्छी है। तो अब इसको सिंपली इसको बल्ब को चेक कर लेते हैं बाहर निकाल के कि ये तो फ्यूज़ नहीं है। तो इसको चेक करने का सिंपल जो तरीका है वो यही है, जो इसके अंदर बल्ब के अंदर एक छोटी सी तार होती है वो हमारी अगर टूटी हुई होगी तो समझो ये बल्ब हमारा फ्यूज़ हो चुका है। तो पहले मैं इस पर कैमरे का थोड़ा फोकस कर देता हूँ ताकि थोड़ा साफ दिखाई दे। तो दोस्तों जैसा मैं देख पा रहा हूँ इसमें जो हमारी बल्ब में बीच में तार होती है वो इसमें है ही नहीं है, वो पूरी तरीके से ख़त्म हो चुकी है। तो दोस्तों इसका कोई और तो इलाज है नहीं, तो सिंपली इसको रिप्लेस ही करना पड़ेगा बल्ब को। और दोस्तों जैसा आप देख पा रहे हो मेरे पास दूसरा बल्ब है, ये मैंने अपनी एक पुरानी बाइक खड़ी थी मेरे पास, उसमें से मैंने निकाला है। आप भी दोस्तों अपने आपके पास कोई पुरानी बाइक होगी उसके स्पीडोमीटर में से या हेडलाइट में छोटा बल्ब होता है उसमें से निकाल सकते हो, या फिर आप मार्केट से भी इसे परचेस कर सकते हो। तो मेरे पास पुरानी बाइक थी, मैंने उसमें से निकाल लिया था और अब मैं इस बल्ब को वापस से लगाने जा रहा हूँ। और दोस्तों बल्ब को होल्डर में लगाने के बाद इसको वापस इसकी जगह पर लगाना है। तो लगाने के लिए इसमें जो है यहाँ पर इसकी जगह पर रखकर इसको क्लॉकवाइज घुमाना है। तो जो इसके लॉक्स होते हैं वो इसमें फंस जाते हैं। तो जैसे कि मैं आपको करके दिखा देता हूँ, इसमें ऐसे रखने के बाद इसको ऐसे क्लॉकवाइज घुमा देना है और ये देखो दोस्तों फिट हो चुका है। और दोस्तों फाइनल रिजल्ट देखने के लिए इसके डोर पैनल को मैं जल्दी से बंद कर देता हूं और फिर देखते हैं हमारी लाइट वर्क कर रही है या नहीं कर रही। तो डोर पैनल बंद करने के लिए सबसे पहले हमें लॉक स्क्रू को लगाना पड़ेगा। तो लॉक स्क्रू लगाने के लिए सिंपली हम लॉक स्क्रू को इसके अंदर डाल देंगे और उसके बाद जो इसकी कील होती है वो इसमें डालनी है।
और कील जो है वो हाथ के जोर से अंदर नहीं जाएगी, तो उसके लिए हमें पिलास चाहिए होगा ताकि हम अपने उस पिलास से इसको ठोक सके। तो ठोकने के लिए उस पर हल्के हल्के से चोट मारनी है, ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो ऐसे वो कील अपनी जगह चली गई अंदर। तो इधर भी हमें ऐसे ही करना है, हल्के हल्के पिलास से ठोकना है और कील हमारी अंदर चली गई। और दोस्तों जो पैनल के अंदर वाले तीनों लॉक है उनको बंद करने के लिए सिर्फ ज़ोर से हाथ मारना है ऊपर और वो बंद हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर हमारा दूसरे वाला बल्ब भी वर्क करने लगा है। मैं आपको थोड़ा पास से दिखा देता हूँ। देखो पहले ये वाला बल्ब हमारा जल रहा था और ये वाला काम नहीं कर रहा था, तो अब ये भी काम करने लगा है प्रॉपरली।
तो दोस्तों ये था एक छोटा सा प्रोसेस बैक नंबर प्लेट की लाइट को ठीक करने का। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।